हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, दोस्तों आज हम CRO और DSO में क्या डिफ्रेंस होता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों आप यह देख सकते हैं, यह CRO है और यह हमारा DSO है दोस्तों, CRO एक Analog Oscilloscope होता है, जो Data को Store नहीं कर सकता है और DSO एक Digital Oscilloscope होता है, जो Data को Store कर सकता है और Analyze कर सकता है CRO का Full Farm होता है Cathode Ray Oscilloscope, तो दोस्तों यह देख सकते हैं, यह Cathode Ray Oscilloscope है और DSO का Full Farm होता है Digital Storage Oscilloscope, Cathode Ray Oscilloscope का Normally इसमें जो जो ट्रिगरिंग होती है और डियसो में जो ट्रिगरिंग होती है वो एडवांस ट्रिगरिंग होती है मैं आपको दिखा देता हूं कि हमारी यारो में कौन कौन सी ट्रिगरिंग होती है तो आप देख सकते हैं यहां पर यह ट्रिगर सोर्स हैं और यहां पर हम चैनल बन को ट् होती है और एंग्य का यह हमारा Connector Sport है यहांपर हम यूब लोगी होती है अबी मैं आपको दिखा दिता हूा है यह सो मैं अडवांस टे मेरिंग होती है लेकार के लिए यह के लिए यहां पर यह एक कर सकते हैं चैनल मुनको ट्रिंगर कर सकते हैं और कोई अगर अगर अक्सोद होसे लिए भी हम उसको भी सकते हैं और लाइन च्रीटर ऊप्षण हमारे सीयर होते हैं अब मारे लिएव चैनल लाइन लेकिन इसमें आर मिवली मौड एंब जोन सबढ़ाएन यसमें फसक्री ये होते हैं इसमें को से होतóc.. प्रेंट्स, CRO does not have any memory, दोस्तों इसमें कोई memory नहीं होती है, इसमें हम data को स्टोर नहीं कर सकते हैं, CRO में, और भहीं पर DSO में हम data इसमें memory होती है, DSO, DSO है जो मेमोरी, आप देख सकते हैं, इसमें मेमोरी होती है इसमें अंदर इन बिल्ट होती है तो हम इसमें डेटा को स्टोर कर सकते हैं और इसलिए हम इसको एनलाइज कर सकते हैं का B veramente कंगी यूस्भी पर्ट नहीं होता है। कि रसें सिम्ट कर सकते हैं और उसके बाद हम जो स्क्रीन पर डेटा डिस्प्ले हो रहा है उसको हम सेव कर सकते हैं तो यह एक डिये सो का बहुत ही एडवांस फीचर है और इसका काफी बेनिफिट है हम इसको इस डेटा को डिज्टली फॉर में सेव कर सकते हैं फ्रेंट्स यारो में हम किसी भी तरह से कोई भी कंप्यूटर को अटेच्च नहीं कर सकते क्योंकि उसमें यूएसबी पोट नहीं होता है या कोई दूसरा पोर्ट नहीं होता है बहीका रहार हम डिये सो में कम्प्यूटर और और पोडेगं कर सकते हैं यूजिंग यूश्बीवlair यहां पर पेंटर के यहां पर just with device है और दूसरा ही हमारा प्रिंटर चे लिए इस तरह से हमें हैं हंपर किसी भी प्रिंटर को या इंटर्स से स्कोठ कर सकते हैं सियारो में हम measurement को डिस्पले नहीं कर सकते यह मेज़र तो कर सकता है क्योंकि हैं पर सकते हैं यह हमारा बोल्ट पर डिविजन बैलू सो कर रहा है यह हमारा बड़ के लिए और यह हमारा जो होरिजंटल है इसमें पर टाइम पर डिविजन बैलू यह हम इसको मेजर कर सकते हैं कि इसकी स्किल क्या कि उस पर है कितने बोल्ट पर डिविजन पर है और यहां पर कित यहां पर हम इसको measurement की बटन प्रेश करेंगे तो यहां पर हम सारे measurement आ जाएंगे देखिए यहां पर आप देख सकते हैं मेजरमेंट टाइप आजाएगा कि यह इदेखिए यहां पर एक measurement फिर एक लेड़ीज है और यहां पर बहुत सारे टाइप के measurement हैं आप देख सकते हैं यहां पर यहां पर peak to peak minimum maximum amplitude top base frequency जो भी है यह सारे parameter को हम यहां पर measure कर सकते हैं और उनको display कर सकते हैं तो यह advanced feature ब्योंसो में होता है जो कि CRO में नहीं होता है हमें CRO में manually measure करना होता है और यहां पर measure भी कर सकते हैं और उसको बड़ा advance जो हमें फाइदा है यह होता है कि CRO की जो राइटिंग speed है बहुत ही हाई होती है और इसकी bandwidth भी हाई होती है क्योंकि यह signal को directly represent करता है display करता है और DSO में इसकी जो bandwidth है वो कम होती है और speed भी limited होती है compared to CRO CRO की speed ज़्यादा होती है और DSO की speed कम होती है इसलिए CRO पर हम कोई भी यहाँ पर कोई भी speed नहीं लखी होती है लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं DSO में यहाँ पर यह speed लगी होती है इसकी bandwidth भी होती 70 MHz और इसका sampling rate लिखा था 2 Giga sample per second तो क्योंकि इसमें DSO में कोई भी signal है analog signal है उसको हम पहले उसके sample लेते हैं और फिर इसको digitize करते हैं उसको digital signal में analog को digital में convert किया जाता है तो इसमें कुछ process होती है और उसमें काफी time लगता है तो यह system की limitation है और अगर हम speed बढ़ाते हैं sampling sampling rate बढ़ाते हैं तो इस सर्किट है काफी advanced circuit का use किया आता और वह काफी costly आता तो इससे DSO की speed बढ़ियाता कीमत बढ़ियाती है 70 MHz के अगर दोस्तों cathodary tube में एक tube होती है जैसे हम CRT या cathodary tube कहते हैं और इसको हमें कुछ time के बात रिफ्लेश भी करना पड़ाता है कभी कभी यह स्क्रीन है यह कुछ उन से बनी होती है अलाग अलाग के लिए ग्रीन ब्लू इस टाइप से दोस्तों इसको बहुत है मैं क्यार करने के जरूरत होती है क्योंकि कभी-कभी CRT टूट जाती है तो इसको में और लेकिन यह हमारा LCD परनल होता है तो यह इसकी लाइफ जाना होती यह durable होता है इस पर जो है accurate और stable भी कम होता है दीजो की तुलना में क्योंकि इसमें जो time-based signal है वो रहन पर सरकिट द्वारा जनरेट के आता है और डीजो में यह जो signal है time-based signal है वो हमारा crystal oscillator द्वारा जनरेट के आता crystal clock द्वारा तो इसलिए यह ज्यादा को अधेनर है और TSO को हम ट्रिगर कर सकते हैं different different ताइप से CR में नहीं कर सकते हैं और इसमें कोई भी storage system नहीं होता है तो दोस्तों है यह कई सारे डिफ्रेंस इसके लाबा भी कई सारे डिफ्रेंस होते हैं दोस्तों CRO कुछ सस्ता होता है और DSO कॉस्टली होता है DSO में power consumption CRO के तुलना में कम होता है और DSO size में भी छोटा होता है और इसकी काफी बड़ी screen आप देख सकते हैं और CRO में यह screen चोटी होती है अगर इसकी screen का size बढ़ेगा तो इसकी जो length है CRO की वो काफ़ी लंबी हो दिक क्योंकि इसमें cathodrate tube होती है तो यह screen का size अगर बढ़ेगा तो cathodrate tube जो है वो काफ़ी लंबी हो जाएगी और DSO महिंगा होता है इसके लिए बहुत सारी कंपनिया है मार्केट में और DSO हमारा four channel में भी आता है और CRO हमारा dual channel ही आता है four channel साइद नहीं आता है तो DSO में यह कई सारे feature हैं तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को share कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू